नमस्कार दोस्तों, learn with NH YouTube channel पर आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम राजस्थान का भौगोलिक परिदृश्य और स्थिति विस्तार से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे। जो भी क्वेश्चंस होंगे वो प्रीवियस ईयर्स एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस हैं और जैसे जैसे हमारा वीडियो आगे बढ़ता जाएगा वैसे वैसे क्वेश्चंस का लेवल इंक्रीज होता जाएगा, ठीक है। और जो भी विद्यार्थी इस चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक कर ले, ताकि जो भी यूजफुल वीडियोज़ होंगे वो आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, राजस्थान राज्य का कुल क्षेत्रफल है, लगभग क्षेत्रफल आपसे पूछा गया है और ये second grade exam, BSTC, RS exam, पटवार एग्जाम में आया हुआ है। तो राजस्थान का जो क्षेत्रफल है, अगर वर्ग किलोमीटर में बात करें तो वर्ग किलोमीटर में तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनतालीस किलोमीटर स्क्वायर है, ठीक है। बट अगर आपसे माइल स्क्वायर में पूछा जाए तो माइल स्क्वायर में एक लाख बत्तीस हज़ार एक सौ उनतालीस माइल स्क्वायर है। ये भी आपको ध्यान रखना है भैया। किलोमीटर स्क्वायर में भी आपसे पूछा जा सकता है, माइल स्क्वायर में भी आपसे पूछा जा सकता है। यहाँ पर किलोमीटर स्क्वायर में पूछा गया है तो आपका आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर टू करेक्ट हो जाएगा। अभी एक पेपर हुआ था रिसेंटली, उसमें गुरु शिखर की ऊंचाई पूछी गई थी, बट वो गुरु शिखर की ऊंचाई मीटर में ना पूछकर फिट में पूछी गई थी, ठीक है। अब 1722 मीटर तो सबको पता है भाई, 1722 मीटर होती है, बट यहाँ पर जो आंसर था वो 1722 मीटर ना होकर फिट में निकालना था हमको। तो एक मीटर में कितना फिट होता है, एक मीटर में 3.28 फीट होता है। कितना होता है, 3.28 फीट, ठीक है। तो अगर आपको गुरु शिखर की ऊंचाई निकालनी है फिट में तो 1722 इंटू थ्री फीट करना पड़ेगा आपको। तो ये आप करोगे तब आपका आंसर निकल के आएगा 5648 फीट, ये करेक्ट आंसर निकल के आएगा। और बच्चे उस टाइम पे 1722 फीट लगा के आ गए, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, एक मीटर में 3.28 फीट होता है। क्वेश्चन आपको किसी भी तरीके से पूछा जा सकता है, हर तरीके से आपको प्रिपेयर रहना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुल भौगोलिक क्षेत्रफल की दृष्टि से देश में राजस्थान का स्थान है। तो राजस्थान का पहला स्थान है और पहला स्थान राजस्थान का कब हुआ था, 1 नवंबर 2000 को हुआ था, जब मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ को अलग किया गया था और छत्तीसगढ़ का अलग से गठन किया गया था, तब राजस्थान क्षेत्रफल की दृष्टि से पहला स्थान रखने लगा था, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, 1 नवंबर 2000 से, ठीक है। और द्वितीय स्थान कौन रखता है, एमपी रखता है। तृतीय स्थान महाराष्ट्र रखता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस राज्य का भौगोलिक क्षेत्रफल सर्वाधिक है? तो राजस्थान का है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का क्षेत्रफल भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का है। अब ये question RS exam, RPSC second grade, police constable में आया हुआ है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। 10.41% भाग रखता है राजस्थान, लगभग एक बटा दस भाग रखता है, ठीक है। ये भी आपको ध्यान रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की पूर्व से पश्चिम तथा उत्तर से दक्षिण चौड़ाई दर्शाने वाली दोनों रेखाएं किस जिले में एक दूसरे को काटती है? सपोज ये राजस्थान है, उत्तर से दक्षिण और पूर्व से पश्चिम वाली जो है वो कहाँ पर मिलती है ये आपसे पूछा जा रहा है। तो ये नागौर में मिलती है, तो नागौर यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नागौर में भी कौन सा गांव? लापोलाई गांव, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का अक्षांशीय विस्तार है। तो राजस्थान का जो अक्षांशीय विस्तार है वो है 23 डिग्री 3 मिनट उत्तर से लेके 30 डिग्री 12 मिनट उत्तर। ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको एक बात ध्यान रखनी है, पहली बात तो अगर आपसे अक्षांशीय पूछा जाए तो उत्तर से उत्तर, ठीक है, और अगर आपसे देशांतरीय पूछा जाए तो आपसे पूर्व से पूर्व होगा, तो 69 डिग्री 30 मिनट से लेके 78 डिग्री 17 मिनट पूर्व होगा अगर देशांतर पूछा जाए तो। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो गया, ठीक है। यहाँ पर इसका एक्सप्लेनेशन आप देख सकते हैं, ये एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है। देशांतरीय विस्तार 69 डिग्री 30 मिनट पूर्व से लेके 78 डिग्री 17 मिनट पूर्वी देशांतर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का देशांतर विस्तार है, तो राजस्थान का जो देशांतर विस्तार है वो पूर्व से पूर्व हो जाएगा। तो यहाँ पर एक ही ऑप्शन में दिया हुआ है पूर्व से पूर्व, ठीक है। तो 69 डिग्री 30 मिनट से लेकर 78 डिग्री 17 मिनट पूर्व, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। और अगर आपसे इनका डिफरेंस पूछा जाए तो ये हो जाएगा 8 डिग्री 47 मिनट। कितना हो जाएगा? 8 डिग्री 47 मिनट, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और ये क्वेश्चन आपका आप देख सकते हो प्रयोगशाला सहायक और pti exam में आया हुआ है, और पीटीआई का एग्जाम अभी होने वाला है थोड़े दिनों में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान राज्य का पूर्व पश्चिम वो उत्तर दक्षिण देशांतरीय तथा अक्षांशीय विस्तार है। तो यहाँ पर डिफरेंस पूछा गया है, जैसे कि 23 डिग्री 3 मिनट से लेकर 30 डिग्री 12 मिनट जो होता है उसमें डिफरेंस कितना है, उसमें है 70 डिग्री 09 मिनट। और अगर आपसे पूछा जाए पूर्व से पश्चिम तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा 8 डिग्री 47 मिनट। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू आपका करेक्ट हो जाएगा, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था। तो राजस्थान की कुल ग्लोबीय स्थिति 7 डिग्री 9 मिनट, 23 डिग्री 3 मिनट से लेकर 30 डिग्री 12 मिनट उत्तरी अक्षांश है, और यहाँ पर 69 डिग्री 30 मिनट से लेकर 78 डिग्री 17 मिनट है। तो यहाँ पर डिफरेंस कितना हो जाएगा, एक degree eight degree forty seven minute. और यहाँ पर क्वेश्चन में आपसे पहले पूर्व पश्चिम पूछा गया है, ये भी ध्यान रखना है, फिर बाद में उत्तर दक्षिण पूछा गया है, आप उल्टा मत कर देना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के किन दो जिला मुख्यालयों का अक्षांश मान समान है? तो यहाँ पर आप ऑप्शन देखिए, पाली सवाई माधोपुर, पाली भीलवाड़ा, उदयपुर सिरोही और पाली बाड़मेर। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट होगा। इस क्वेश्चन को आप याद कर लें, ये आपको नेक्स्ट एग्जाम में देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिस जिले से 70 डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा गुजरती है वो है, तो 70 डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा जहाँ से गुजरती है वो कौन सा जिला है? तो अगर आप देखोगे तो ये राजस्थान का मैप है, ठीक है, अब 69 डिग्री 30 मिनट यहाँ से गुजरती है तो 70 डिग्री भी यहीं से गुजरेगी लगभग जस्ट पास से ही। तो यहाँ पर कौन सा जिला है? जैसलमेर है, तो ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और जैसलमेर का अगर उत्तरी अक्षांश आपसे पूछा जाए तो ये 26 डिग्री 01 मिनट से लेकर 28 डिग्री 02 मिनट, ये भी आपसे पूछा जा सकता है, ध्यान रखना है। उत्तरी अक्षांश अगर आपसे पूछा जाए तो 26 डिग्री 03 मिनट है, 01 मिनट है। ठीक है, कोटा की देशांतरीय स्थिति है, तो यहाँ पर कोटा की देशांतरीय स्थिति उन्होंने पूछ ली, जो कि सामान्यतः कोई नहीं बताता है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा 75 डिग्री से लेकर 77 डिग्री देशांतर पूर्व। ठीक है, अब यहाँ पर ऑप्शन इन्होंने बिल्कुल पास पास दिए हुए हैं, तो ये क्वेश्चन आपको ध्यान रखना पड़ेगा। ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान राज्य के निम्नांकित में से कौन से जिले की सीमा रेखा गुजरात राज्य के साथ सबसे कम लंबी है? अब यहाँ पर सीमा टच करती है ये नहीं पूछा गया है, यहाँ पर पूछा गया है सबसे कम लंबी किसकी सीमा लगती है। तो सबसे कम लंबी बाड़मेर की लगती है, क्योंकि बाड़मेर जो है वो अंतर्राष्ट्रीय सीमा भी बनाता है, तो ये इसकी लगभग 228 किलोमीटर की अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है। तो यहाँ पर अंतर्राज्यीय सीमा इसकी कम हो जाएगी, तो ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पर करेक्ट होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई है, तो अंतर्राष्ट्रीय सीमा को हम रेड क्लिफ रेखा भी कहते हैं। ठीक है, तो इसकी जो लंबाई है वो 1070 किलोमीटर है, और टोटल लंबाई कितनी है? अगर अंतर्राज्यीय और अंतर्राष्ट्रीय मिला दी जाए तो टोटल लंबाई है 5920 किलोमीटर, ये आपको ध्यान रखनी है। ठीक है, और अगर आपसे अंतर्राज्यीय लंबाई पूछी जाए तो वो है 4850 किलोमीटर, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो 1070 किलोमीटर कितना योगदान रखती है? तो ये 18% का योगदान रखती है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, इसे रेड क्लिफ रेखा कहते हैं, ये मैंने अभी आपको बताया, और 1070 किलोमीटर इसकी लंबाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर चार जिले जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर, गंगानगर स्थित है, इनमें से सर्वाधिक लंबी सीमा किस जिले की है? तो ये क्वेश्चन दो बार रिपीट हुआ है और आगे भी रिपीट होगा। तो यहाँ पर सबसे लंबी सीमा जैसलमेर की है, कितनी? चार सौ चौंसठ किलोमीटर। ठीक है, बाड़मेर की कितनी है? 228 किलोमीटर, जो कि मैंने अभी आपको बताई। बीकानेर की कितनी है? एक सौ अड़सठ किलोमीटर, और गंगानगर की कितनी है भाई साहब? 210 किलोमीटर। ठीक है, तो इनकी सबकी लंबाई आपको ध्यान रखनी है। आरोही अवरोही क्रम भी आपसे पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा? जैसलमेर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्षेत्रफल की दृष्टि से राज्य का सबसे बड़ा जिला है। तो ये क्वेश्चन भी दो बार आया हुआ है और भी काफ़ी बार एग्जाम में आता रहता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू आपका करेक्ट होगा। जो चार बड़े जिले हैं वो है जे बी बी जे। कौन कौन से हैं? जे बी बी जे, यानी जैसलमेर, बीकानेर, बाड़मेर और फिर आपका हो जाएगा जोधपुर। तो ये ट्रिक है, इससे आप ध्यान रख सकते हो। जैसे कि एस बी बी जे होता है वैसे जे बी बी जे हो जाएगा। ठीक है, तो क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा जिला जैसलमेर अड़तीस हज़ार चार सौ एक वर्ग किलोमीटर है। जैसलमेर का क्षेत्रफल राजस्थान के क्षेत्रफल का ग्यारह पॉइंट बाईस परसेंट है। कितना? ग्यारह पॉइंट बाईस परसेंट। ये भी ध्यान रखना है, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, देखो आपको अपने आप को क्या करना है, हर सिचुएशन में पॉजिटिव रखना है। अगर आपको हर सिचुएशन में अपने आप को पॉजिटिव अगर आप अपने आप को रखते हो तो कहीं ना कहीं हमको सक्सेस जल्दी मिल जाती है। जैसे कि मैं आपको बताऊं, एक बार क्या होता है, एक लड़का होता है, वो बोट लेकर समुद्र में जाता है और समुद्र में वो घूम रहा होता है, बट बाई चांस क्या होती है, उसकी बोट ख़राब हो जाती है। और बोट जब ख़राब हो जाती है तो वो जैसे तैसे करके एक टापू पर पहुंचता है। तो उस टापू पर पहुंचने के बाद वो भगवान को कोसने लग जाता है, भगवान को बोलता है, हे भगवान आपने मेरे साथ क्या किया है ये, सर पकड़ के बैठ जाता है, भगवान को गालियाँ देने लग जाता है। ठीक है, तो वो वहाँ पर बैठा हुआ होता है, तो वो सोचता है अब तो मेरे को यहाँ पर ही रहना पड़ेगा, मैं कुछ जुगाड़ करता हूँ। तो वो वहाँ पर एक झोपड़ी क्रिएट कर लेता है। ठीक है, कुछ मटेरियल अवेलेबल रहता है वहाँ पर, तो वो झोपड़ी क्रिएट कर लेता है। तो झोपड़ी क्रिएट करने के बाद, यानी कि झोपड़ी बनाने के बाद, वो एक दिन वहाँ पर निकालता है, फिर उसको भूख लगती है, तो वो क्या करता है, उस टापू में ही बाहर निकलता है अपनी झोपड़ी से और बाहर जाकर वो कुछ जुगाड़ करता है खाने का। ठीक है, और जितने में वो जुगाड़ कर रहा होता है उतने में ही बिजली कड़कती है और बिजली जो है वो उसकी झोपड़ी को जला देती है, बिल्कुल उसकी झोपड़ी को बिल्कुल जला देती है। तो वो जैसे ही वापस आता है वो देखता है, हे भगवान आपने फिर से मेरे साथ क्या किया, कम से कम आपने मेरे को यहाँ पर पहुँचाया, कम से कम मैं कुछ कर रहा था तो वो भी आपने ख़त्म कर दिया बिल्कुल। तो वो जैसे तैसे करके रात निकालता है, वहाँ पर सो जाता है। और जैसे ही वो सुबह मॉर्निंग में उठता है तो वो देखता है सिक्योरिटी गार्ड वाले उसके पास आ जाते हैं। तो वो सिक्योरिटी गार्ड वालों से पूछता है, आप लोगों को कैसे पता चला मैं यहाँ पर हूँ? तो वो बोलते हैं, कल रात को यहाँ से धुआं उठ रहा था तो हमने सोचा वहाँ पर कोई है, कोई फंसा हुआ है, तो हम वहाँ पर आए। तो इसका क्या मतलब निकला स्टोरी का? इसका ये मतलब निकला, जो होता है अच्छे के लिए होता है। वो सोच रहा था मेरे साथ ये क्यों हुआ, झोपड़ी क्यों जली, बट झोपड़ी जली इसी वजह से वो वहाँ पर पहुँचे। तो कहने का मतलब क्या है, जीतता वही है जिसके हौसले हर परिस्थिति में बुलंद होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान राज्य की सर्वाधिक लंबी सीमा किस राज्य के साथ है? तो ये लगभग आपका दो बार एग्जाम में आया हुआ है। तो सबसे लंबी सीमा ऑब्वियसली मध्य प्रदेश के साथ है, कितनी किलोमीटर है? 1600 किलोमीटर। और सबसे कम किसके साथ है? पंजाब के साथ है, कितनी? 89 किलोमीटर। ये भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, जिस राज्य के साथ राजस्थान की सबसे छोटी अंतर्राज्यीय सीमा है वो है, तो जैसा कि मैंने अभी आपको बताया ये आरएस एग्जाम और कारापाल परीक्षा में आया हुआ है, ऑप्शन नंबर 4 यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर एक्सप्लेनेशन आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की पूर्व से पश्चिम तथा उत्तर से दक्षिण चौड़ाई दर्शाने वाली दोनों रेखाएं किस जिले में एक दूसरे को काटती है? तो ये अभी मैंने आपको बताया था, ये कहाँ पर काटेगी?
ये काटेगी नागौर में, ठीक है, नागौर में एक दूसरे को ये कट करती है। और इसकी एक्सप्लेनेशन हम देख लेते हैं, एक्सप्लेनेशन इसका इंपॉर्टेंट है थोड़ा। वर्तमान में सैटेलाइट से गगराना गांव नागौर मध्य गांव घोषित किया गया है, यानी कि वर्तमान में जो गांव है वो गगराना गांव घोषित किया गया है। लेकिन जो आरपीएससी है, राजस्थान लोक सेवा आयोग, अभी भी लापोलाई नागौर को ही सही मानती है, ये आपको ध्यान रखना है। तो अगर आरपीएससी का एग्जाम हो तो आपको लापोलाई नागौर ही लगाना है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हो जो लंबाई है वो 826 किलोमीटर उत्तर से दक्षिण और 869 किलोमीटर यानी आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर पूर्व से पश्चिम है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देखो देखना चाहो तो एक क्वेश्चन मैं और क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पर आपको ये मध्य में नागौर टच करता है और यहाँ पर अजमेर है जिसे राजस्थान का हृदय कहा जाता है। बाड़मेर जो है और सिरोही जो है इसके बीच में जालोर आता है, यानी बाड़मेर और सिरोही की सीमा एक दूसरे को टच नहीं करती है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न जिलों को पूर्व से पश्चिम की ओर सही क्रम में व्यवस्थित करें, यानी कि पूर्व से पश्चिम की ओर जमाना है। तो सबसे पहले बूंदी हो जाएगा, फिर अजमेर हो जाएगा, फिर आपका पाली हो जाएगा और लास्ट में बाड़मेर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर करेक्ट होगा। इसके लिए आपको सभी जिलों की स्थिति पता होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्री गंगानगर शहर श्री गंगानगर जिला क्षेत्र के किस भाग में स्थित है? तो ये भैया उत्तर में स्थित है, ऑप्शन नंबर वन आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के जिस जिले की सीमा अंतर्राज्यीय व अंतर्राष्ट्रीय दोनों है वो है, तो ऐसे दो जिले हैं जिनकी सीमा अंतर्राष्ट्रीय भी है और अंतर्राज्यीय भी है, ठीक है। तो ये दोनों जिले आपको ध्यान रखना है, एक तो आपका हो जाएगा गंगानगर और एक आपका हो जाएगा बाड़मेर, ठीक है। इन दोनों की सीमा जो है वो अंतर्राज्यीय और अंतर्राष्ट्रीय दोनों है, ये भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के जिले जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित है, तो ये क्वेश्चन भी दो बार आया हुआ है। तो ऐसे कौन कौन से जिले हैं? चार जिले हैं जो अभी हमने डिस्कस किए हैं, गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर। ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर करेक्ट होगा। और इनकी लंबाई आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। और आपको एक चीज़ और बताऊं मैं, पाकिस्तान के जो है वो नौ जिले टच करते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है, इनका भी नाम आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से राजस्थान के किस जिले की सीमा पाकिस्तान से नहीं मिलती है? तो यहाँ पर ऐसा कौन सा जिला है जिसकी सीमा पाकिस्तान से नहीं मिलती है? बाड़मेर की मिलती है, बीकानेर की मिलती है, गंगानगर की मिलती है, ठीक है, हनुमानगढ़ की नहीं मिलती भैया, गंगानगर की मिलती है, हनुमानगढ़ की नहीं मिलती। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। घुमा फिरा के वही क्वेश्चन आपसे पूछे जा रहे हैं। जैसे कि मैं बताऊं आपको, गंगानगर के हिंदूमल कोट से लेकर बाड़मेर के शाहगढ़ गांव तक फैली हुई है। इस अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर राजस्थान के गंगानगर, बीकानेर, बाड़मेर, जैसलमेर जिले स्थित है और इनकी लंबाई मैंने आपको बताई दी अभी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान का वह जिला जिसकी सीमा गुजरात व पाकिस्तान से मिलती है। तो ऐसा कौन सा जिला है जिसकी सीमा गुजरात से भी मिलती है और पाकिस्तान से भी मिलती है? तो मैंने आपको बताया दो जिले ऐसे हैं जो अंतर्राज्यीय और अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाते हैं, एक तो गंगानगर है और एक बाड़मेर है। तो गुजरात के साथ ऑब्वियसली गंगानगर की सीमा तो नहीं मिलती है, तो बाड़मेर की मिलेगी, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसका एक्सप्लेनेशन हम देख लेते हैं।
बाड़मेर के जो प्राचीन नाम है वो क्या क्या है? श्रीमाल भी कहा जाता है, किरात कूप भी कहा जाता है, शिव कूप भी बाड़मेर को कहा जाता है और मेलोप्त भी बाड़मेर को कहा जाता है। ये आपको ध्यान रखना है। राजस्थान का एकमात्र जिला है जो पाकिस्तान के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा, वो गुजरात के साथ अंतर्राज्यीय सीमा बनाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, बाड़मेर जिले की सीमा किससे नहीं मिलती है? तो मैंने आपको बताया बाड़मेर की सीमा किससे नहीं मिलती, सिरोही से नहीं मिलती है, क्योंकि मैंने आपको अभी जस्ट एक लोकेशन बताई थी, उसमें बताया था बाड़मेर और सिरोही जो है उसके बीच में जालोर आ जाता है, तो ये सिरोही की सीमा जो है वो बाड़मेर को टच नहीं करती है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से वह कौन सा जिला है जो राजस्थान की किसी भी राज्य व अन्य देश के साथ सीमा रेखा नहीं बनाता है? तो ऐसे आठ जिले हैं जो किसी भी जिलों के साथ सीमा नहीं बनाते हैं, और उन आठ जिलों को याद करने की ट्रिक आपको एक शॉर्ट बना के प्रोवाइड करी जाएगी आज, तो आप शॉर्ट को देखें, वहाँ से आपको याद हो जाएगी। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर करेक्ट होगा। जोधपुर है, दौसा है, बूंदी है, टोंक है, राजसमंद है, पाली है, ऐसे कुछ जिले हैं वो आपको ध्यान रखने हैं, उसकी ट्रिक प्रोवाइड कर देंगे। ठीक है, निम्न में से जिस जिले की सीमा गुजरात से स्पर्श नहीं करती है वो है, तो गुजरात के साथ कौन सा जिला है जिसकी सीमा स्पर्श नहीं करती? प्रतापगढ़ की। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट होगा। इसको भी याद करने की एक ट्रिक है, जालिम बाबा उसी डूंगरपुर में रहता है। क्या ट्रिक है? जालिम बाबा उसी डूंगरपुर में रहता है। ठीक है, उसी डूंगरपुर में रहता है। तो यहाँ पर प्रतापगढ़ कहीं पे भी नहीं आया, तो प्रतापगढ़ यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रतापगढ़ की सीमा एमपी से टच करती है। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कर्क रेखा राज्य के किस जिले से होकर गुजरती है? तो कर्क रेखा राज्य के दो जिलों से होकर गुजरती है, एक तो आपका बांसवाड़ा है और एक आपका डूंगरपुर है। बट एक और चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है, जो कर्क रेखा है वो उसकी लंबाई बांसवाड़ा में ज़्यादा है या डूंगरपुर में ज़्यादा है? तो उसकी लंबाई भैया बांसवाड़ा में ही ज़्यादा है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और निकट किसके है? बांसवाड़ा के ज़्यादा निकट है या डूंगरपुर के ज़्यादा निकट है? तो ज़्यादा निकट किसके? बांसवाड़ा के, ये भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो कर्क रेखा राजस्थान के दक्षिणी सिरे डूंगरपुर बांसवाड़ा से होकर गुजरती है। बांसवाड़ा कर्क रेखा के सर्वाधिक निकट स्थित शहर है और इसकी लंबाई जो है वो है कितनी है? 26 किलोमीटर, ये भी आपको ध्यान रखनी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, कर्क रेखा राजस्थान के किन जिलों से होकर गुजरती है? तो इसका आंसर तो आप इजीली बता सकते हो, Banswara Dungarpur, option number third यहाँ पर करेक्ट होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से राजस्थान का कौन सा शहर पाकिस्तानी सीमा के निकट है? तो ऐसा कौन सा शहर है जो पाकिस्तानी सीमा के निकट है? अब इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, ठीक है। यहाँ पर बीकानेर, जैसलमेर, गंगानगर, हनुमानगढ़, जो लगभग ये तीन जिले हैं ये पाकिस्तानी सीमा के निकट है। हनुमानगढ़ तो दूर है, तो ये तीन जिले टच करते हैं। अब इन तीनों में से भी सर्वाधिक निकट कौन सा है? तो सर्वाधिक निकट गंगानगर हो जाएगा और इनमें सर्वाधिक दूर जो हो जाएगा वो बीकानेर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है।
पाकिस्तानी सीमा के सर्वाधिक निकट एवं दूर शहर जो जाएंगे वो गंगानगर और बीकानेर हो जाएंगे। और अगर ऐसा पूछा जाए आपसे पाकिस्तानी सीमा से सर्वाधिक दूर कौन सा है, तो फिर धौलपुर आपका आंसर होगा, ठीक है। बट अगर आपसे पूछा जाए पाकिस्तानी सीमा पर सर्वाधिक निकट कौन सा है, तो फिर आपका हो जाएगा गंगानगर, पर सर्वाधिक दूर कौन सा है तो बीकानेर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से राजस्थान के किस जिले की सीमा मध्य प्रदेश से संयुक्त है? तो झालावाड़ की सीमा मध्य प्रदेश को टच करती है, ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर करेक्ट होगा, ठीक है। जैसलमेर जिले का क्षेत्रफल राज्य के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो ये अभी हमने डिस्कस किया था, ग्यारह पॉइंट बाईस प्रतिशत है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में कौन सा जिला उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा से लगा हुआ है? तो भैया उत्तर प्रदेश के लोग क्या करते हैं, बीड़ी पीते हैं। क्या करते हैं, बीड़ी पीते हैं। तो बी से भरतपुर, डी से धौलपुर, तो भरतपुर धौलपुर वन और थर्ड दोनों करेक्ट हो जाएंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर करेक्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित जिलों का क्षेत्रफल की दृष्टि से अवरोही क्रम बताइए। तो यहाँ पर अवरोही क्रम यानी डिसेंडिंग ऑर्डर बताना है, यानी बड़े से छोटे की ओर चलना है आपको, ठीक है। तो सबसे बड़ा जो हो जाएगा यहाँ पर चित्तौड़, नागौर, उदयपुर, टोंक में सबसे बड़ा हो जाएगा नागौर, फिर आपका हो जाएगा उदयपुर, फिर आपका हो जाएगा चित्तौड़, फिर हो जाएगा टोंक। तो टोंक सबसे लास्ट में आएगा, बी सबसे पहले आ जाएगा, तो ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर करेक्ट होगा, ठीक है। इनका क्षेत्रफल आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश राज्य के साथ राजस्थान राज्य के कितने जिलों की सीमा रेखाएं जुड़ी हुई है? तो मध्य प्रदेश के साथ राजस्थान के जो लगभग दस जिलों की सीमाएं जुड़ी हुई है, तो यहाँ पर दस किसी भी ऑप्शन में नहीं है, तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा वो दस होगा, ये आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। उस टाइम पे ये आंसर नौ माना गया था, बट अभी अगर ये क्वेश्चन आता है तो इसका आंसर क्या होगा, दस, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसका एक्सप्लेनेशन आप देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा जिला राजस्थान मध्य प्रदेश सीमा पर स्थित नहीं है? यानी कि राजस्थान और मध्य प्रदेश की सीमा पर जो जिला स्थित नहीं है वो कौन सा है? तो बांसवाड़ा भी स्थित है, प्रतापगढ़ स्थित है, झालावाड़ स्थित है, उदयपुर स्थित नहीं है। इसको भी याद करने की एक ट्रिक है, वो आपको शॉर्ट में प्रोवाइड कर दी जाएगी। इसकी ट्रिक है धोला करेला सवा किलो का भील बाबा प्रताप ने चीरा, तो इसमें उदयपुर कहीं पे भी नहीं आ रहा, ठीक है। तो ऐसी कुछ ट्रिक्स है वो आपको शॉर्ट में प्रोवाइड करेंगे, यहाँ पर मैं बताऊंगा तो टाइम लग जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में क्षेत्रफल के आधार पर सबसे छोटा जिला है। अब सबसे छोटे जिलों को याद करने की ट्रिक है डी क्यू पी। क्या है? डी क्यू पी, यानी कि आपको तीन बार डी लिखना है, फिर आपको लिखना है पी। तो सबसे छोटा धौलपुर, फिर दौसा, फिर डूंगरपुर, फिर प्रतापगढ़। अच्छी ट्रिक है, दोबारा रिपीट कर देता हूँ, D Q P, Dholpur, Dausa, Dungarpur, Pratapgarh. तो यहाँ पर धौलपुर तो ऑप्शन में है ही नहीं, तो दौसा हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्षेत्रफल के आधार पर राजस्थान का सबसे छोटा जिला है, तो यहाँ पर धौलपुर करेक्ट आंसर हो जाएगा, डी क्यू पी, बस इतना सा ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जैसलमेर राजस्थान का सबसे बड़ा जिला धौलपुर जिले से बड़ा है। तो धौलपुर जो जिला है उससे जैसलमेर जिला कितना बड़ा है? तो ये लगभग बारह पॉइंट छियासठ गुना बड़ा है। ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर करेक्ट होगा। ये क्वेश्चन तो हो सकता है आपने अच्छे से रट रखे हों, ठीक है, बट आपको यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखनी है, जो धौलपुर का क्षेत्रफल है वो तीन हज़ार तैंतीस किलोमीटर है। तो ये कितना परसेंट रखता है? ये जीरो पॉइंट एट एट परसेंट रखता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, ये काफ़ी कम लोगों को ध्यान रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के जिस जिले से अधिकतम जिलों की सीमा स्पर्श करती है वो है, तो ऐसे कौन से जिले हैं जिनसे अधिकतम जिलों की सीमाएं स्पर्श करती है? तो नागौर जो है और एक पाली है, तो पाली के साथ तो आठ जिलों की सीमाएं टच करती है और नागौर के साथ सात जिलों की सीमाएं टच करती है। तो यहाँ पर दोनों ऑप्शन में है, तो पाली यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। पाली के साथ कितने जिलों की सीमाएं टच कर रही है? आठ जिलों की। कौन कौन से? अजमेर, बाड़मेर, जालोर, जोधपुर, नागौर, राजसमंद। बट नागौर के साथ सात जिलों की सीमाएं टच करती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का जिला जो राज्य के अधिकतम जिलों के साथ अपनी सीमा साझा करता है, तो ये क्वेश्चन आपका रीट लेवल वन में आया है दो हज़ार इक्कीस में। यहाँ पर पाली ऑप्शन में नहीं है, तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा वो नागौर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के निम्न जिलों को पूर्व से पश्चिम की ओर सही क्रम में व्यवस्थित करें। अब वही क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहा है, पूर्व से पश्चिम वाला, ठीक है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपका बूंदी सबसे पहले आएगा, फिर आपका अजमेर आएगा, फिर आपका नागौर आएगा, फिर उदयपुर आएगा, ठीक है, क्योंकि नागौर बीच में आता है, बूंदी सबसे पहले आ गया, फिर अजमेर, फिर वो, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के उन जिलों के नाम बताइए जिनकी सीमा भारत के किसी भी राज्य व अन्य देश से नहीं लगती है, यानी ये लैंड लॉक्ड की बात कर रहा है, ठीक है, जो अंतःस्थलीय है। तो ऐसे आठ जिले हैं जो मैंने आपको बताया, कौन कौन से हैं? जोधपुर, पाली, दौसा, नागौर, टोंक, बूंदी, राजसमंद और अजमेर। ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर करेक्ट होगा। इसको याद करने की एक ट्रिक है, जोधा बूटो राजा आज ना पादो, ठीक है, इससे भी आप आसानी से याद कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की राज्य सीमा कितने राज्यों से लगती है? तो राजस्थान की राज्य सीमा पांच राज्यों से लगती है। ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर करेक्ट होगा। कौन कौन से है? पंजाब के साथ 89 किलोमीटर लगती है, ठीक है, और मध्य प्रदेश के साथ 1600 किलोमीटर लगती है। ये दो तो स्पेशली आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। इसके अलावा हरियाणा, उत्तर प्रदेश और गुजरात के साथ भी टच करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य राजस्थान के साथ सीमा साझा नहीं करता है? तो ऐसा कौन सा राज्य है जो राजस्थान के साथ सीमा साझा नहीं करता है? गुजरात करता है, पंजाब करता है, हरियाणा करता है, महाराष्ट्र नहीं करता है भैया। तो ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर नहीं पूछा गया है, ये ध्यान से पढ़ना है आपको। बहुत सी बार क्या होता है, असत्य है, असत्य नहीं है, ऐसी चीज़ें ज़्यादा पूछी जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा जिला अपनी सीमा पाकिस्तान के साथ साझा नहीं करता है? तो ये क्वेश्चन गलत है, इसमें मिस्टेक है, क्योंकि यहाँ पर कोटा भी साझा नहीं करता, जयपुर भी साझा नहीं करता और अजमेर भी साझा नहीं करता, ओनली बाड़मेर ही साझा करता है, तो इसमें प्रिंटिंग मिस्टेक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का वह जिला जिसका भौगोलिक एवं सामाजिक वातावरण, पर्यावरण तथा राजनीतिक सीमा उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश से मिलती है वो है। तो यहाँ पर यह पूछा जा रहा है उत्तर प्रदेश से भी मिलती है और मध्य प्रदेश से भी मिलती है। तो उत्तर प्रदेश पे दो जिले हैं, भरतपुर और धौलपुर, ठीक है। और मध्य प्रदेश पे कौन सा आ जाएगा? धौलपुर आ जाएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू आपका करेक्ट होगा, जो दोनों के साथ सीमा लगाता है, ठीक है। अब यहाँ पर आप एक्सप्लेनेशन अगर इसका देखना चाहो तो देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का सबसे पूर्वी जिला है। तो ये राजस्थान है, सबसे पूर्वी जिला इस वाले की बात कर रहा है, तो कौन सा हो जाएगा? धौलपुर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर करेक्ट होगा, ठीक है। इसका एक्सप्लेनेशन हम देख लेते हैं। राजस्थान का उत्तर से दक्षिण की जो लंबाई है वो 826 किलोमीटर है और कोणा गांव से लेके ये है बोरकुंडा गांव तक, कुशलगढ़ बांसवाड़ा तक, और पूर्व से पश्चिम की 869 किलोमीटर है। और इसका विस्तार जो हो जाएगा वो कटरा गांव सम जैसलमेर से लेके सिलाना गांव राजाखेड़ा धौलपुर तक हो जाएगा। और इन दोनों के बीच की अगर हम डिस्टेंस निकालें 869 और 826 की, तो ये हो जाएगी 43 किलोमीटर। ये भी आपको ध्यान रखनी है, ये भी एग्जाम में पूछी जाती है, ठीक है। और अगर आपसे विकर्णों की लंबाई पूछी जाए, जैसे कि ये राजस्थान है, अब अगर आपसे इस वाले विकर्ण की लंबाई पूछी जाए, यानी कि उत्तर पश्चिम से लेकर दक्षिण पूर्व वाले विकर्ण की लंबाई आपसे पूछी जाए, तो ये हो जाएगी 850 किलोमीटर, ठीक है। और अगर ये वाली विकर्ण की लंबाई आपसे पूछी जाए, यानी कि दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व तक की लंबाई पूछी जाए, तो ये हो जाएगी आठ सौ चौरासी किलोमीटर। ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। 850 और सात सौ चौरासी, हालांकि ये कभी पूछे नहीं गए, बट आपसे पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानचित्र में उन गांवों की स्थिति को दर्शाया गया है जहां से राजस्थान का उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम विस्तार नापा जाता है। तो इनकी स्थितियां दी गई है, तो ये हमको सुमेलित करना है, ठीक है। तो यहाँ पर फर्स्ट दिया हुआ है, सेकंड दिया हुआ है, थर्ड दिया हुआ है, फोर्थ दिया हुआ है। तो फर्स्ट में आपका हो जाएगा धौलपुर साइड में कौन सा गाँव था? सिलोन था। गंगानगर साइड में कोणा था, जैसलमेर साइड में कटरा था, सम गाँव, और बोरकुंडा था, कुशलगढ़ तहसील। ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के नवगठित तैंतीसवें जिले प्रतापगढ़ का गठन किन किन जिलों के क्षेत्रों को मिलाकर किया गया? तो ये इसको याद रखने की ट्रिक है ऊंची बास। क्या? ऊंची बास। ऊ से आपका हो जाएगा उदयपुर, ची से आपका हो जाएगा चित्तौड़गढ़, बास से हो जाएगा आपका बांसवाड़ा, ठीक है। कैसे याद रखोगे? ऊंची बास। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो गया आपका ऑप्शन नंबर टू, उदयपुर ऊंची बांस, ठीक है। अब इसका एक्सप्लेनेशन हम देख लेते हैं। प्रतापगढ़ जिला उदयपुर के धरियावद, चित्तौड़गढ़ के छोटी सादड़ी, अरनोद एवं प्रतापगढ़ तथा बांसवाड़ा से पीपलकूट को मिलाकर बनाया गया। यानी कि चित्तौड़गढ़ के तो छोटी सादड़ी और अरनोद को मिलाया गया और बांसवाड़ा से पीपलकूट को मिलाया गया। तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है। और उदयपुर के धरियावाद गांव को मिलाया गया। तो ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर हमारे क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपके कवर हो गए होंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर हो सकता है तो वीडियो को आप शेयर भी करें। Thank you so much, wish you all the very best. और आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। Thank you so much, wish you all the very.